All right, welcome to all. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे part number eight chapter wise MCQ science के। देखिए साइंस की पूरी सीरीज चल रही है van daroga की, और इसके बेसिस पर हम जितने भी क्वेश्चन करते हैं डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पर बताए जाते हैं। नाउ आप हमारे telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपको सर्च बॉक्स में सिर्फ टाइप करना है स्मॉल लेटर में pankajbohra2। ओके, बाकी आप जो हम ये क्वेश्चन कराते हैं ये सब test series का पार्ट है, तो आपको कंप्लीट test series अगर लेनी है या van daroga का स्टडी मटेरियल लेना है तो आपको एक नंबर पर कॉन्टैक्ट आप कर सकते हैं। इस नंबर पर whatsapp आपको जो भी चाहिए स्टडी मटेरियल हम आपको इस पर पूरी डिटेल देंगे। बाकी आपको test series लेनी है तो बहुत सिंपल सी मेथड है, google पे या phone pay करना है, नेट बैंकिंग करनी है तो आपको इसमें डिटेल मिल जाएगा, हम आपको लिंक प्रोवाइड कराएंगे। बाकी सिंपल सा मेथड है, इस नंबर पर google pay phone pay करना है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़। फिर हम आपको telegram pdf और जितने भी स्टडी मटेरियल हैं वो आपको शेयर करते हैं। एक सौ दस टेस्ट आपको यहाँ पर मिल जाते हैं english और hindi में। ओके, नाउ स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है ये एज ए सिंपल सी बात है, ऑनलाइन टेस्ट की तरह आप इसे ले सकते हैं। जैसे हम क्वेश्चन पूछते हैं तो पॉज करके आप अपना आंसर लास्ट में अपने मार्क्स भी बता सकते हैं। ना पहला जो क्वेश्चन है, कंडेंसेशन प्रोसेस इज, कंडेंसेशन होती क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, वैसे ही english और hindi में आपको देखने को मिल जाएगा। तो कंडेंसेशन क्या प्रोसेस होती है आप सबको पता है, जब वेपर यानी कि गैसेस जो पार्टिकल होते हैं अगर ठंडे होकर लिक्विड बन जाते हैं तो उसे कंडेंसेशन प्रोसेस कहेंगे। तो सिंपल सी बात है, change of state from gas to liquid it's called condensation. आपको ये कब देखने को मिलता है? जनरली आपने नॉर्मल, अगर मैं बात करूं, नॉर्मल एग्जांपल के बारे में बात करूं तो घर पर आपने देखा होगा, जैसे मान के चलो सपोज आपके किसी चीज़ में आप खाना बना रहे हो, ऊपर आपने उसको कवर करने के लिए एक प्लेट रख दी, तो आपने क्या नीचे से गैस बर्न की, ऊपर से क्या हो जाता है, जो हमारे वेपर होते हैं इस प्लेट में इकट्ठा हो जाते हैं। बट जब टेम्परेचर कम हो जाता है, गैस आप बंद कर देते हो, तो उसके बाद जो प्लेट से नीचे से लिक्विड नीचे गिरता है, तो वो कंडेंसेशन प्रोसेस का एक एग्जाम्पल है जनरली। अब होता क्या है, इसके पीछे रीज़न क्या है? जनरली क्या होता है, कंडेंसेशन में जो काइनेटिक एनर्जी होती है पार्टिकल्स की वो कम हो जाती है, क्योंकि टेम्परेचर कम है, तो इंटरमोलिकुलर फोर्सेज अट्रैक्शन जो होता है वो कम हो जाता है, वो ज़्यादा हो जाता है। ज़्यादा होगा तो सिंपल सी बात है वो लिक्विड बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि गैस में ज़्यादा होता है, गैस में बहुत ज़्यादा जो पार्टिकल्स होते हैं दूर दूर होते हैं, तो जैसे ही टेम्परेचर कम होगा जो पार्टिकल्स होंगे बहुत ज़्यादा क्लोज आ जाएंगे और लिक्विड बना देंगे। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। Next question, the temperature at which liquid starts boiling at atmospheric pressure known as. एक ऐसा टेम्परेचर जिसमें लिक्विड बॉयल करना स्टार्ट हो जाता है तो उस जो है पर्टिकुलर पॉइंट को क्या कहते हैं, ठीक है। जिस तापमान पर, तापमान पर वायुमंडलीय दाब पर तरल उबलने लगता है उस निम्न प्रकार से जाना जाता है, ठीक है। Boiling point, latent heat, condensation या मेल्टिंग पॉइंट। तो सिंपल सी बात है, इसका कोई उतना ज़्यादा फैक्ट नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा हमारा? बॉइलिंग पॉइंट। बॉइलिंग पॉइंट में क्या होता है, जब लिक्विड को गर्म करते हैं इवेंचुअली टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ता है और जो है हमारा वो बॉयल स्टार्ट होना लग जाता है। Now next question, the melting point of ice is, बर्फ़ का गलनांक है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा इसका, जब पिघलना स्टार्ट हो जाती है? आंसर क्या हो जाएगा? जीरो डिग्री सेल्सियस। क्या हो जाएगा? Zero degree Celsius. अगर इसको मैं बोलूँ आपसे कमेंट बॉक्स में इसको केल्विन में बताइए तो केल्विन कितना होगा ये बताना है, ठीक है। और एक और चीज़ याद रखना, सबसे ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट टंगस्टन का होता है, ठीक है। अगर बात करें वन ऑफ द हाईएस्ट, हम कह सकते हैं कि one of the highest element with the highest melting point is tungsten. उसका मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, मतलब कब पिघलना स्टार्ट होगा? तीन हज़ार, याद रखना इसको, ये डायरेक्ट पूछा जा सकता है आपके पेपर में, तीन हज़ार एक सौ दस डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तीन हज़ार एक सौ दस डिग्री सेल्सियस को केल्विन में आपने बदलना है और इसको भी केल्विन में आपने कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। टंगस्टन यूज़ होता है बल्ब के फिलामेंट में, ठीक है, बल्ब के फिलामेंट में आप इसको देख सकते हैं, हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट होता है। Now the physical state of matter which can be easily compressed, इनमें से कौन सा ऐसा फिजिकल स्टेट ऑफ मैटर है जिसको ईजिली कंप्रेस किया जा सकता है? पदार्थ की भौतिक स्थिति जिसे आसानी से संकुचित किया जा सकता है या कंप्रेस किया जा सकता है, क्या होगा? लिक्विड, गैस, सॉलिड या नन ऑफ द अबव। बहुत सिंपल सा आंसर है, इस पर कोई डाउट नहीं होना चाहिए। बी, गैसेस। अब गैसेस के जो एटम्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा फैले रहते हैं एज कंपेयर टू सॉलिड और लिक्विड, तो उनके जो गैस के एटम्स होते हैं, इवन जो एटम्स होंगे वो भी एक दूसरे से कोलाइड करते रहते हैं, मतलब टकराते रहते हैं। तो सिंपल सी बात है, गैस को बहुत ज़्यादा ईजिली कंप्रेस किया जा सकता है। Okay, now move to the next question, question number fifteen, name the process by which drop of ink spread in a beaker of water. बहुत अच्छा क्वेश्चन है और थोड़ा सा लॉजिकल तो हम क्या कहेंगे, बट डेफिनेशन पता होनी चाहिए कि किसके बारे में बात कर रहे हैं। अगर पानी की एक बूंद जो है, इंक की एक बूंद पानी में जाती है तो फिर पूरी तरह वो फैल जाती है। क्वेश्चन अगर हिंदी में बारे में बात करें, उस प्रक्रिया का नाम बताइए जिसके द्वारा स्याही की एक बूंद पानी के बीकर में फैल जाती है। ठीक है, तो चार ऑप्शन हैं, आप इसको पॉज करके लिख सकते हैं। डिफ्यूजन, वेपराइजेशन, कंडेंसेशन या सब्लिमेशन। आंसर क्या होगा आपको? इसका आंसर हो जाएगा डिफ्यूजन। इसमें डिफ्यूजन में होता क्या है कि एक पार्टिकल का लिक्विड, याद रखना, एक पार्टिकल का लिक्विड या एक सब्सटेंस पूरे कंटेनर को पूरी तरह फिल कर देता है अगर उसमें होगा तो सिंपल सी बात है ना, पूरे मीडियम को ही, पूरे लिक्विड को नीला कर देता है। अगर नीली इंक को, काली इंक को तो काला कर देगा, ब्लैक इंक को तो ब्लैक कर देगा, ठीक है, काला या ब्लैक कर देगा। Okay, now पूरे जो होता है डिजॉल्व हो जाता है, तो डिफ्यूज़न कहते हैं। सबसे ज़्यादा, चलो कमेंट बॉक्स में बताना, सबसे ज़्यादा डिफ्यूज़न जो होगा वो किस में देखने को मिलेगा आपको, वो आपको बताना है। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है the temperature at which solid changes into liquid at atmospheric pressure is called. एक ऐसा टेम्परेचर जहां सॉलिड लिक्विड में बदला हो एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज, उस पर्टिकुलर टेम्परेचर को क्या कहते हैं? ठीक है, जहाँ पर अभी हमने देखा था ना एटमॉस्फेरिक प्रेशर में जब लिक्विड बॉयल स्टार्ट होना पड़ता है तो उसे बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। सॉलिड अगर लिक्विड में बदलना स्टार्ट हो गया हो तो उसे क्या कहेंगे? ठीक है, वह तापमान जिस पर वायुमंडलीय दबाव में तरल ठोस परिवर्तन होता है उसे कहा जाता है मेल्टिंग पॉइंट। आंसर क्या हो जाएगा इसका? मेल्टिंग पॉइंट। तो सॉलिड को गर्म किया जाता है, पार्टिकल्स क्या होता है और ज़्यादा उस पर एनर्जी आती है, वाइब्रेट और तेज़ी से करते हैं, तो इवेंचुअली लास्ट में सॉलिड किस में बदल जाता है? लिक्विड में बदल जाता है at atmospheric pressure. Okay, now next question है कन्वर्ट द टेम्परेचर। ये आपके लिए है क्वेश्चन, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। Convert the temperature of 373 degree Celsius to Kelvin scale. ठीक है, इसको मैं नहीं बताऊंगा, कमेंट बॉक्स में चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं वो बताना है। ठीक है, तीन सौ सैंतीस डिग्री सेल्सियस के तापमान को केल्विन स्केल में परिवर्तित करें। ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसके बेसिस पर आपको आंसर बताना है। ओके, कमेंट बॉक्स में। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। ये कहता है convert the temperature of 270 kelvin to degree Celsius. ये भी आपको ही बताना है, इस पर मैं नहीं बताऊंगा इसमें क्या होगा। सिंपल सी बात है, केल्विन को डिग्री सेल्सियस में और डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बहुत ज़्यादा मोस्ट पॉसिबल चांसेस हैं कि पूछे जा सकते हैं, बट उसमें बहुत ज़्यादा सिंपल लगता है, हम ट्राई नहीं करते हैं कि यार क्या होगा, तो उस पर ही जल्दीबाजी में हम इसको गलत कर लेते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है plasma. Plasma is the dash dash state of matter. चार ऑप्शन दिए गए हैं, प्लाज्मा कौन सा स्टेट ऑफ मैटर है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ। प्लाज्मा पदार्थ की स्थिति डैश डैश है। देखिए हमारे स्टेट ऑफ मैटर तीन होते हैं, यानी कि मैटर, मैटर क्या होता है, anything which occupy space and have mass is called matter. तो ये सब पता है कि प्लाज्मा पांच टाइप के हो सकते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टीन। ठीक है, आइंस्टीन और हमारे बोस ने, ठीक है, इसको पूरा डिराइव किया था। तो यहाँ पर एक टर्म आया है प्लाज्मा, इसको भी समझा देता हूँ। प्लाज्मा जनरली क्या होता है, एक गैस होती है, आयोनाइज्ड गैस होती है। ठीक है, जनरली ये याद रखना, प्लाज्मा एक गैस होती है, आयोनाइज्ड गैस होती है, मतलब आयंस में, यानी कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता होगा। सिंपल सी बात है। ये बनती कैसे है, जैसे अगर मान के चलो कोई बल्ब है, ठीक है, कोई रॉड है मान के चलो, उस पर गैस हमने डाली और इलेक्ट्रिसिटी पास कराई है, तो गैस के पार्टिकल इतनी तेज़ी से मूव करते हैं कि आयंस में ब्रेक हो जाते हैं, आयनाइज्ड गैस उसे कह सकते हो आप।
उसमें जितने पॉजिटिव चार्ज होते हैं उतने ही नेगेटिव चार्ज होते हैं। सबसे पहली बात यही है कि प्लाज्मा में जितने पॉजिटिव चार्ज होते हैं उतने ही नेगेटिव चार्ज होते हैं। इसका मतलब इलेक्ट्रॉन भी उतने ही होते हैं। प्लाज्मा का अगर विशेषताएं के बारे में बात करें, ठीक है, न्यूट्रल गैसेस से बहुत ज़्यादा अलग होती है, तो इसीलिए इसको फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर कहा जाता है। एक नॉर्मल जो गैस है ना उससे बहुत ज़्यादा अलग होता है प्लाज्मा वाली जो गैस होती है, तो इसको फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर में इंक्लूड करते हैं। और फिफ्थ होगी बोस आइंस्टीन। अब ये क्लास नाइन्थ में डायरेक्ट ही मेंशन किया गया है, फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर और फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर। तो मैटर इन आवर सराउंडिंग के ये क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। ओके, नाउ डिस्कस करते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, और सजेशन भी दे सकते हो कि क्वेश्चन नंबर हम बढ़ाएं या कम करें, ठीक है। कम तो क्या करें, इससे बढ़ाने वाला हो सकता है क्योंकि इससे कम तो हो नहीं सकते। दस क्वेश्चन से कम आप क्या ही जो कर लोगे, पाँच क्वेश्चन थोड़ा ना करोगे ना। Question number twenty, the process of the change of solid directly into vapour is called. एक ऐसा प्रोसेस जिसमें सॉलिड डायरेक्टली वेपर में जो है कन्वर्ट हो जाता है, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? बार बार पूछा गया है, इस पर कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ठोस को सीधे उसके वाष्प में बदलने की प्रक्रिया को कहा जाता है, ठीक है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इवापोरेशन, एबुलिशन, कंडेंसेशन या सब्लिमेशन। आपको सब्लिमेशन की प्रोसेस में बहुत सिंपल सा होता है कि सॉलिड सब्सटेंस डायरेक्टली वेपर में चेंज हो जाता है या गैसियस स्टेट में चेंज होता है बिना लिक्विड में पास हुए। इसका एग्जाम्पल ड्राई आइस है, ड्राई आइस, ठीक है, सॉलिड सी ओ टू भी कह सकते हैं या कार्ड आइस भी कहते हैं इसे। तो आंसर क्या हो जाएगा, सब्लिमेशन। और naphthalene balls is also one of the example of sublimation process. Okay, now आज की इस वीडियो में इतना ही, बाकी आप आपके बेसिस पर हम डिसाइड करेंगे कि आगे कौन सा करें। बाकी आप अगर कोई जिन लोगों ने पशुधन प्रसार अधिकारी का भरा है उसके भी हमारे स्टडी मटेरियल प्रिपेयर हो चुका है, टेस्ट सीरीज प्रिपेयर हो चुकी है, वो हम जल्दी ही रिलीज करेंगे, ठीक है। धन्यवाद।